क्या आप ही अपना UN का पासवर्ट भूल गए हो या FM Payной Bol nमvr बंद भूल गए है या तो अपना मोबाइल नमपर कौनसा रजिस्टर वह पूल गए हो तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बता हूँगा कि विडियो को आफरी तक देखे ताकि आप भी जान सके तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो सुरू करते है तो सबसे पहले आपको अपने मॉबाइल में गूगल ओपन करना है ओपन करने के बाद यहां पर सर्च बार में आपको टाइप करना है यूए एन लोग इन उसके आपको पहले उप्षन पर क्लिक करना यूए एन एंप्लोई प्रवाइडेंट फंड्ट पर कुलिक करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा तो यहां पर आपको फॉर्टेट पास्वड पर क्लिक कर देना है बादमें यहां पर आपको एंटर UAN पर अपना UAN नंबर टाइप कर देने और यहां नेचे Capture करना है उसके बाद Submit पर क्लिक कर देना है omit submit करने के बाद यहां पर आपको इसलों का इंटरफेस मिल जागा यहां यहां पर आपको desta मॉबाइल नंबर खो गया है या तो सीम में आपका बंद हो गया है तो आपको यहाँ पर No पर क्लिक कर देना है, बाद में यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर आपको अपना Name, Date of Birth और Gender सिलेक कर ले देना है और Verify करना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, Validate Against, तो यहाँ पर आपको अपना आधार या पान नमबर टाइप करना है, तो यहाँ पर जो भी आप टाइप करना चाहते हो, वो सिलेक करना है आधार या पान, तो यहाँ पर मैं आधार सिलेक करता हूँ और अपना आधार नमबर टाइप करके रखता हूँ उसके बाद क्लिक करना है कि यहां पर आप देख सकते हो लोड हो रहा है तो है नह पर आप देख सकते हो डिटेल वैलिडेट तो यहां पर आपको नए मोबाइल नमबर टाइप करना है और GET OTP पर क्लिक करना है तो यहां पर हमारे मॉबाइल पर OTP आ चुका है तो यहां पर OTP हमको टाइप करना है तो यहां पर हम OTP टाइप कर देते हैं OTP टाइप करने के बाद यहां पर आपको verify पर क्लिक करना है तो यहां पर आप देख सकते हो OTP verified successfully उसके बाद यहां पर आपको यहां पर आपको सब्मिट पर क्लिक करना है तो यहां पर आप देख सकते हो password successfully अपर आप यहां पर अपना password बीरेशी हो गया है और अपना mobile पर चैंज हो गया है तो दोस्तों इससरा से आप भी अपना पासवर्ड चैंज कर सकते हो और